नमस्का मित्रान्नों, वेलकम बाक टो माय गवर्मेंट ट्रैक यूटूब चनल तर आई टियाई इंस्ट्रक्टर रिकूट्मेंट संदर्बा मदे एक नविन अपडेट आलेला है डिवी टे करून एक सर्कुलर आलेला है तर वयो मर्यादा संदर्बा मदे ते सर्कुलर आहे आणि कही दूसान पूर्वी अजोनेक सर्कुलर आलेला होतो ते मंजे सर्टिफिकेट्स तुमचे जे प्रमान पत्र आहेत CTI, CITS, NCIC येंचे संदर्बा मदे तर बराच विधारतें नी मैसेज करून विचार लोते की ते प्रमान पत्र आवशक आहेत का कंपलसरी आहेत का डिगरी आनि डिप्लूमा चे स्टुएंट्स तैंचा कड़े जे हे सर्टिफिकेट्स नसता तर ते या रेकुट्मेंट्स अटी अपला करूशकता तका आनि लास्ट डेट कदी आहे या रेकुट्मेंट्स तर या का ही सर्वगुष्ट्य आपन या वीडियो मदे पहाणा रहो तर स्टार्ट करने आधी तुम्ही जर टेलिग्राम चैनल जोइन नसल के ला तर टेलिग्राम चैनल जोइन करूशकता डिस्क्रिप्शन मदे लिंक आधी इंस्ट्रक्टर या एक्जाम चा प्रिप्रेशन करने साथ या पन ये टेलिग्राम चैनल स्टार्ट के लेला है तर ते नकिस तुम्ही जोइन करा तर पहा ओनलाइन जे अप्लिकेशन स्टार्ट जहलेला है तिया ओलड़ी सत्रा आठ दोनोजर बावीस्त या डेट स्टार्ट जालेला है अनि लास्ट डेट जी आहे ती साथ सप्टेंबर दोनोजर बावीस्त रा त्री बारा वाजबरें ठीके तर साथ सप्टेंबर चा आधिस तुम्हीं हे फॉर्म फिलब करून घहू शकता आनि ट्याचा आधिस उद्दा तुम्हाला एक आजुन गोश प्रिश्ट कराई ची अजर तुम्हीं ट्या काटेंगरी मदे फॉल होता सल्तर तुम्हीं तुम्हाला नेक्स्लाइड मदे सांगना राचा है आनि अड्मेट कार्ट जी आ है तुम्हाला परिक्षेचा साथ दिवसाथी मिलना राहे त आनि एक्जाम ची टेंटिटीव जी आ है ती सप्टेबर कि मां ओक्टोबर 2022 ओके आनि सीवीटी टू मंजेस नेक्स्ट जी में साहे तैची एक्जाम डेट आ है नोवेंबर 2022 आनि तुम्हाला महीत्या सरवान्ना की ही एक्जाम जी आ है ती टीसेस कंडट करना रहे तैचा मुझे तैंसा जो शेडूल ठर ल ठीके तर लास्ट डेट जी आ है ती साथ सप्टेबर तैचा आजी सरवान्नी फॉर्म भरायला पाहे जे आईटियाए चे विधार्ती डिप्लोमा आनि डिगरी ये तिनी विधार्ती अप्लिकेवल आस्तात इलिजिब्लेटी क्राइटेरी अपन अल्ड़ेडी एका तुम्हाला सरवान्ना सांगीत लेला आहेस तर इते पाउशकता तुम्ही की डिप्लोमा आटलिस्ट सेकेंड क्लास पाहे जे आनि डिगरी चे विधार्ती शुद्धा जैसे की उमेद्वार नहीं संब्धी द्यवसाय में दे उत्चे सेक्षनी कहरता धारक उमेद्वार प अपला गरू शता तर आता एक नोटिफिकेशन जे आलेला होता सुरुआती ला लेटिस्ट जो नोटिफिकेशन आले ते ऐज लिमिट संदर बावत तों मला में दाखो ना रहे तर हे जे लेटिफिकेशन आलेला हे ते पाउशकता तुम्ही यह चा मधे तननी अगें डेट मेंचन के लेलिया है जी 17-8-2022 या दूसा पसन जे फॉर्म फिलप ची प्रक्रिया है ती स्टार्ट करनेत आलेलिया है आनी हाँ पोईंट सर्वात महत्वाचा है कि दिनांक 1-3-2020 ते 17-12-2021 या कालावदी मदे जा उमेदवारा नी कमाल मयो मर्यादा मंजज़ें ची एज लिम मंज़े काय कि जर तुमी या डेट मधे जर तुमची age limit एक्स्टेंड होता सब मंज़े तुमची age limit ति ते वेनेश होताँ तर तुमहला एक वर्षा जा मंज़े एक वेड़े ची विशेश बाव मननों या रिकूर्ट्मेंट मधे अपलय करने ची संधी देनया तियता है आणि या संदर्बा मदे जी आर जो तेनी शाचना ने काड़ लेला होता तोच जी आर चा इते मेंशन के लेला है पन आथा तुम्ही अपलाय करनार पन कसा अपलाय करनार ते सुद्धा इते इंपोर्टन्ड है सदर सवलती चा लाब गहनास इच्छु कुमे द्वारा नी टान चा यूजर आईडी अपलिकेशन नंबर वो जन्मत आर्खे चा पुरावय ची प्रत PDF फॉर्माट मदे देव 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 देवडेटी हल्पडेक्स2022 अट दरेट जीमेल डॉट कॉम या इमेल वर्ती अन्लाइन आजा सादर करनेंचा अंतिम जिनांका पुर्वी पाठवावय बंजे का है तुम्हाला तुम्चा यूजर आईडी अपलिकेशन आणी इजे प्रूफ आए तुम्चा कड़े जन्मतार्खेचा पुरावय वर्ण उमेद्वार एक्वेल ची विशेश बाप मणून संदीर मिल्णास पातर आहे अथवा नाही याची खातर जमा करून ता नंतर उमेद्वार आस dvete helpdes2212.gmail.com यांचा द्वारे कवना ती अदा कर नंतर ते साधर करनास अंतिम दिना का पूर्वी पूर्वे पूर्ण करनास्दीर सर्वस्वी जबापदरी ही उमेद्वार ची रहे मंझेश कायै तुम्हाला सुर्वा तीला ताना मेल करयाचा दौकुमेंट्स दौनн त्र, त्र याश शर्वान नी गहला पाइजआ आणी दुसरा मंजे आजुनेक परिपत्रक आलेले होता सम्वी सौगश्ट दुनजर बावीस रोजी तरहे सरवाना माईते यचावर्न बरत्स से कन्फूजन्स क्रियेट्स हालेले होते कि क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर मंजे सकाय शिल्प निदेशक या पोस्ट साथी चेहे रुकृट्मेंट नोटिफिकेशन मदे तैननी आसे एक मेंशन केला होता कि तुम्हाला सीबीटी वन मदे 25 टक्के मार्क्स घेन कंपल्सिरी आ है तैचा नंतर तुम्ही मेंशाटी इलिजिबल होाल ओके तैचा मदे 25 टक्के आथवा त्या पेक्षा अधिक गुण प्राप्त के लेले उमेद्वार व्यावसाइक चासनी करिता मंजे सिबीटी टू करिता पातर ठर्ना राहे तैनी सांगीतले होता यास तो प्रथम टप्प्या मदे ओनलाइन अज़ा स्विकारताना उमेद्वारा चे CTI, CITS आनी NCIC प्रसिक्षन SSV रीता पूर्ण केला चे प्रमान पत्र स्विकारनात आलेले नही मंजे आपन जहां ओनलाइन फार्म फिलाप करत होतो त्यम्हां हे सर्टिफिकेट तैनी म उमेद्वारान करण। दुसर्या टप्पात अउनलाइन अर्ज़ा स्विकारताना उमेद्वार जा पदान करता पातर ठरल त्या पदा करता विहित के लेले CTI, CITS, NCIC चे प्रसिक्षन उमेद्वाराने एशश्वीरीता पूर्ण केला चे प्रमान पत्र स्विकारना तेना रहे यची नोंद के अभी मंजस काये कि तुम्हाला आता प्रिलिम्स मदे तुम्हाला काही कुटले सर्टिफिकेट विचारल जानार नहीं एकदा प्रिलिम्स रिजर्ट लागला अंतर जहां तुम्ही मेन सट्य अपला करा तेमा तुम्हाला हे सर्टिफिकेट जन्चक्ड अस्तिल तर ते तनी मागून गेतिल ठीके आनी तन्ना प्राधानने देना तील हे सुधा गोष्ट आपले अड़र्टाइजमेंट मधे मेंचन केले लिया है आता प्राधाने क्रम वर्थीजर आलो आपन हे नोटिफिकेशन मधे आहे जा पात्र उमेद्वारांचे एकुन केले ला है कसा केले ला है पहा सब्यात पहली गोष्ट काई देले लिया तनी कि CITS प्राधिक्षन पूर्णे केले लिया उमेद्वारास प्राधाने देना तील ठीके यजा अर्था काई कि जर एकादा डिग्री विध्धर तने किवा डिप्लोमा सेकंड ट्लास विधर तन कुणनाल देना तील CITS विधर तना देना तील ग्रोबर तर या साथी सर्टिफिकेट तेहुआ मागना रहेत मेंस चे एक्जाम फॉर्म भरून घेताना आत्ता तनी कुठलाय पकर्च सर्टिफिकेट अप्लोड करना साप्लेला सांगितलला नाहिये जमा मेंस चे फॉर्मस तर इते फाइदा होना रहे आईटिफिकेट असनारा विधरतान साथी तर सरवानी या एक्जाम साथी सा आप्वास करेला पाएजे करन खूप चांगली संदिया है और एक्जाम जा है तर टाइमवर होना ची खूप जासते चांसे से तर्चा मोड़े आप लेकड़े वेल क करें जासेल त्याचा मदे 15 फुल लेंट टेस्ट अस्तिल एकदम TCS पाटर्न कारण TCS ने आता परें महारास्टा मदे कहा है यह एक्जाम सकंड़े लेला है तर ट्या एक्जाम से क्वेस्टन्स ला कंस्डेर करों TCS कशा प्रकारे क्वेस्टन्स विचारते तर त्या नुस करूँ शकता अनि आता एंड्रोल के लानतर तुम्ही तुम्हे प्रिप donor छलान दर कदी है टेस्ट अटं गरो सकता कदी है टेस्ट काड़ी अध्य या टेस्ट्रिप्षिन मदे आप छी लिंक अबलेबल आए औनि अजुन परन्त तुम्हीं टेले ग्राम चैनल्छी शुद झाल झाल